हेलो एवरीवन, आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। वो इसलिए क्योंकि हम एक ही वीडियो में जानेंगे how to speak English. उसके बाद जो कुछ भी स्पीच में बोला गया है उसका कंप्लीट हम ट्रांसलेट करेंगे Hindi to English. It means हम लर्न करेंगे grammar, vocabulary टुगेदर, राइट? तो आप पूरा वीडियो देखिएगा, एंड तक बनी रहिए क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और साथ में हम इसे इंटरेस्टिंग बनाने के लिए साथ में हम विजुअल तरीके से भी वीडियो देखेंगे। वो इसलिए क्योंकि जब हमें विजुअल तरीके से कोई भी चीज दिखाई देती है तो हमारा माइंड उसे इजीली कनेक्ट कर लेता है और हमें समझने में आसानी होती है, राइट? वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमें यह माइंड में रखना होगा, जब आपसे कोई पूछता है कि आप कहाँ गए थे, तो हम जब सामने वाले को बताते हैं कि हम कहाँ गए थे, क्या विजिट करके आए हैं, तो वह पूरी सेंटेंस past tense में होगी, राइट? इसलिए यह पूरा जो आने वाला सेंटेंस है वह past tense में लिखा हुआ है, इसलिए यह जो स्पीच है पूरा past tense में है, राइट? तो चलो बिना डिले करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Like, share, comment and subscribe.
Where did you go? After college?
After college around 8:04 p.m., I went to the Bhanwartal garden with my bosom friend in the evening. First, I parked my Activa, then I took 4 tickets. When we entered in the garden, we saw lots of things. There are many trees and beautiful flowers. I saw lots of marigold flowers. I saw a many colorful butterfly around the flowers. Children were playing, people were walking. I took lots of picture in the garden. I truly say I enjoy a lot with my circle of friends. पहले इस पैराग्राफ को हम रीड करेंगे, उसके बाद हम ट्रांसलेट करेंगे। तो चलो इसे रीड करते हैं। शाम को मैं अपने घनिष्ठ मित्रों के साथ भंवरताल उद्यान गई। पहले मैंने अपने एक्टिवा पार्क की, फिर मैंने 4 टिकट ली। जब हम बगीचे में दाखिल हुए, हमने बहुत सी चीजें देखी, कई पेड़ और खूबसूरत फूल। मैंने बहुत सारे गेंदे के फूल देखे। मैंने फूलों के चारों ओर कई रंग बिरंगी तितलियां देखी। बच्चे खेल रहे थे, लोग टहल रहे थे। मैंने बगीचे में बहुत सारे फोटो खींचे। सच बताऊं तो मैं अपने दोस्त के मंडली में बहुत मस्ती की।
चलो अब ट्रांसलेट स्टार्ट करते हैं। शाम को मैं अपने घनिष्ठ मित्रों के साथ भंवरताल उद्यान गई। यह जो पूरा सेंटेंस जो लिखा हुआ है वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में लिखा हुआ है, तो इसका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब का second form plus object, right. इसको दिमाग में रखिएगा, तभी हम सेंटेंस को आसानी से ट्रांसलेट कर पाएंगे। आई मतलब कि मैं, वेंट ये गो, गो का सेकेंड फॉर्म होता है क्योंकि हमने अभी ही पढ़ा कि वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज करेंगे, इसलिए I went लिखा है। गार्डन मतलब कि उद्यान, माय मतलब मेरे, बोसोम फ्रेंड का मतलब होता है घनिष्ठ मित्र, यह एक ईडियम है। इन दी इवनिंग मतलब शाम के समय, तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा I went to the Bhanwartal garden with my bosom friend in the evening. पहले मैंने अपनी एक्टिवा पार्क की। पहले मतलब फर्स्ट, आई मतलब कि मैं, पार्क मतलब कि पार्क करना होता है, माय एक्टिवा, तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा first I parked my Activa. फिर मैंने चार टिकट लिए। फिर मतलब देन, देन का प्रयोग तब करते हैं जब हम इसके बाद कोई क्या किए वह समय को इंडिकेट करने के लिए किया जाता है। आई मतलब मैं, यहाँ पे, टेक का सेकेंड फॉर्म यूज करेंगे इसलिए यहाँ पे टुक लिखा हुआ है, और यहाँ पे टिकट्स में एस इसलिए लिखा है क्योंकि हमारे पास चार टिकट ले रहे हैं, इट मीन्स प्लूरल फॉर्म है, इसलिए कंप्लीट सेंटेंस बनेगा then I took four ticket. जब हम बगीचे में दाखिल हुए, जब मतलब कि व्हेन, वी मतलब कि हम, एंटर्ड मतलब दाखिला होना, हम वहां पहुंचे के सेंस पे यूज करते हैं। इन द गार्डन मतलब बगीचे के अंदर, तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा when we entered in the garden. हमने बहुत सी चीजें देखी। वी मतलब कि हम, यहाँ पे सी का सेकेंड फॉर्म है इसलिए यहाँ पे सा लिखा हुआ है। लॉट्स मतलब बहुत सारे, थिंग्स मतलब चीजें, तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा we saw lots of things. कई पेड़ और खूबसूरत फूल। मेनी ट्रीज मतलब बहुत सारे पेड़, ब्यूटीफुल फ्लावर्स मतलब खूबसूरत फूल, तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा there are a many trees and beautiful flowers. मैंने बहुत सारे गेंदे के फूल देखे। मैंने मतलब कि आई, सा मतलब कि देखा, लॉट्स मतलब बहुत सारे, मैरीगोल्ड फ्लावर, गेंदे के फूल को मैरीगोल्ड कहा जाता है। फ्लावर्स में एस इसलिए लिखा है क्योंकि बहुत सारे फूल थे। I saw lots of marigold flowers. मैंने फूलों के चारों ओर कई रंग बिरंगी तितलियां देखी। आई मतलब कि मैं, सा मतलब कि देखा, मैनी मतलब बहुत सारे, कलरफुल मतलब कि रंग बिरंगी, बटरफ्लाईज मतलब तितलियां, अराउंड मतलब के चारों ओर, और फ्लावर्स मतलब कि फूल। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा I saw many colourful butterfly around the flowers. बच्चे खेल रहे थे। यह जो लिखा हुआ है वो past tense में है, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में, इसलिए यहाँ पे वर का प्रयोग किया जाएगा और आईएनजी फॉर्म होगा वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा चिल्ड्रन वर प्लेइंग, लोग टहल रहे थे, टहल रहे थे या वॉक कर रहे थे, इसके सेंस पे यूज किया गया है, इसलिए यहाँ पे पीपल वर वॉकिंग। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा children were playing and people were walking. मैंने बगीचे में बहुत सारे फोटो खींचे। आई मतलब कि मैं, टुक मतलब फोटो खींचने के सेंस पे है, लॉट्स मतलब बहुत सारे, पिक्चर्स मतलब कि फोटो, इन दी garden मतलब garden के अंदर। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा I took lots of picture in the garden. सच बताऊं तो के लिए I truly से कहा जाता है। इंजॉयड मतलब मस्ती किया, लॉट मतलब बहुत सारा, विथ मतलब साथ में, माय मतलब मेरे, सर्कल ऑफ फ्रेंड्स उसे कहा जाता है जो कि दोस्तों की मंडली को। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा I truly say I enjoyed a lot with my circle of friends. कभी हमारे साथ ऐसा होता है ना अपनी लाइफ में कि हमारे कुछ लेक्चर नहीं लग रहे होते हैं तो हम विजिट करने कहीं चले जाते हैं, राइट। तो उसी प्रकार मैं garden गई हुई थी अपने फ्रेंड के साथ। तो आप बताइए, जब आपका स्कूल के कुछ पीरियड नहीं लगे तो जल्दी छुट्टी हो गई, या फिर कॉलेज के कोई लेक्चर नहीं लगे तो फिर हम हमारी छुट्टी हो जाती है, या फिर कभी ऑफिस से आप जल्दी आ गए तो आप कहाँ जाना प्रेफर करते हैं? तो इसे जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आप कहाँ जाना प्रेफर करते हैं। वीडियो में जो आपने सिनेमैटिक वीडियो देखा उसे मैंने ही बनाया हुआ है ताकि यह वीडियो इंटरेस्टिंग बन सके और आप इजीली वर्डों को, सेंटेंस को कनेक्ट कर सकें और इसी तरीके से practice करें और अपने English को इम्प्रूव करें। I hope आपको पसंद आया होगा, तो लाइक जरूर कीजिएगा और पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट।